नमस्कार करते हैं हम आप सभी को। और यहाँ पर जैसा कि 4th year का ये क्वेश्चन है और यहाँ पर हमने सॉल्व किया, तो चाहे तो ये देख सकते हैं, ये इसका आंसर आप मतलब ये डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ये क्वेश्चन है, पढ़ सकते हैं। ये थी 3 घंटे का टाइम रहता है इसमें। ये पहला और पहला का अ और ब का आंसर मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सीधा अ और ब का, क्योंकि ये मुझे भी गुरुजी से पूछना है। तो जैसा कि ये इस तरीके के कॉपी में लिखना है, ये उत्तर पुस्तिका है, उत्तर इसी में लिखना है। ये सब भरेंगे, अभी नहीं भरे हैं। और ये यहाँ पर हमें गुरुजी से पूछना है, इसीलिए अभी हमने नहीं बनाया पहला। और गुरुजी से पूछ कर इसका आंसर हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिख चुके हैं, आप उसका आंसर देख लीजिए। बाद बाकी ये पूरा का बना है तो 50 नंबर प्रैक्टिकल, 50 नंबर थ्योरी होता है। तो यहाँ से लेकर ये देख सकते, पूरा क्वेश्चन पढ़ सकते वीडियो पॉज करके। और उसके बाद यहाँ ब में एक शब्द में उत्तर देना है, इसका आंसर हम डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे चुके हैं। खंड ख का, तो खंड ख का आंसर क्वेश्चन इस तरीके के सभी क्वेश्चनों का आंसर हम बनाए हैं, तो उसका आंसर आप देख लीजिए। तो यहाँ आविर्भाव की क्रिया क्या है, अल्पत्व का क्या अर्थ है, चतुरंग किसे कहते हैं, टप्पा क्या है, धमार क्या है, तो ये सब क्वेश्चन का आंसर देखते हैं। फिर उसका लघु उत्तरीय प्रश्नों का भी उत्तर यहाँ पर हम सभी बनाए हुए यहाँ पर तो करा कि नहीं 4 प्रश्नों के उत्तर देने के लिए, तो ऐसे 4 का ही है, लेकिन आप चाहे तो पूरा देख लीजिएगा। फिर उसके बाद है कि यहाँ पर भी तो इसका आंसर हम बनाए हुए, तो आप यहाँ पर इस कॉपी में बनाए हैं तो इसी को देखना है। तो सबसे पहले जो ये क्वेश्चन आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में चेक कर लीजिए, हम आंसर बना चुके हैं। और खंड ख में जैसा कि क्वेश्चन था कि आविर्भाव की क्रिया से क्या समझते हैं, तो उसका आंसर पढ़ लीजिए। चाहे तो भगा भगा कर आंसर लिख सकते हैं कि कभी कभी मूल राग के स्वरूप को थोड़ा छिपा देने से अथवा उसकी समप्रकृति राग की छाया लाने से राग की मधुरता बढ़ जाती है, जिसे तिरोभाव कहते हैं। इसके बाद पुनः उसी में आते हैं तो आविर्भाव कहते हैं। तो आसान सा क्रिया है ये, किया जाता आविर्भाव तिरोभाव, जब थोड़ा अच्छे से सीख लेते हैं तो इसकी ज़रूरत पड़ता है। फिर दूसरा क्वेश्चन था कि अल्पत्व, जैसा कि अल्पत्व का क्या अर्थ है, तो अल्पत्व का अर्थ इस तरीके से हो जाएगा कि जब किसी स्वर का अल्प प्रयोग होता है तो उस स्वर का स्थान अल्पत्व कहलाता है। थर्ड क्वेश्चन है कि चतुरंग किसे कहते हैं, तो चार वस्तुओं के मिश्रण को चतुरंग कहते हैं, जिसमें साहित्य, तराना, पखावज अथवा तबला के बोल तथा सरगम होते हैं। तो साहित्य, तराना, पखावज, सरगम, ये चारों चीज़ रहते हैं तो वही चतुरंग होता है। फिर उसके बाद टप्पा, टप्पा के क्या है, तो टप्पा इस तरीके के यह है कि टप्पा गीत का वह प्रकार है जिसके शब्द अधिकतर पंजाबी भाषा के होते हैं तथा जिसकी प्रकृति चपल होती है, जिसमें श्रृंगार रस की प्रधानता होती है। फिर है धमार। धमार के बारे में है कि यह गीत का प्राचीन प्रकार है, इसमें धमार ताल में गाया जाता है इसे, तथा इसकी राधा इसमें राधा कृष्ण और गोपियों की होली का वर्णन मिलता है। इसमें नोम तोम का लयकारी दिखाते हैं। इसमें दुगुन तिगुन चौगुन आर खूब प्रयोग करते हैं। इसमें खटके अथवा तान के स्वर समूह वर्ज्य है। खटके और तान इसमें नहीं लिया जाता। धमार आप सुनेंगे वो पंडित राजन साजन मिश्र जी का तो बहुत ही अच्छा लगेगा। और नायकी क्या है? तो नायकी है कि जो प्राचीन तथा नवीन दोनों प्रकार के संगीत का पूर्ण ज्ञाता है और गुरु परंपरा से मिली हुई शिक्षा के अनुसार ताल और स्वर में बंधी हुई चीज़ें शुद्ध रूप से गाता बजाता है, उसे नायक कहते हैं तथा उनके उसके द्वारा प्रदर्शित की हुई कला को नायकी कहते हैं। तो नायकी समझ सकते, खुद से ही पढ़ेंगे तो और अच्छी तरह से समझ सकते हैं। अर्धदर्शक स्वर किसे कहते हैं? उत्तर भारतीय संगीत में मध्यम स्वर को स्वर का बड़ा महत्व है। इसी स्वर को अर्धदर्शक स्वर कहते हैं। इसमें हमें यह मालूम होता है, इससे यह मालूम होता है कि किसी राग का गायन वादन दिन हो सकता है अथवा रात्रि। तो यही अर्धदर्शक स्वर है कि मध्यम स्वर का यही अर्धदर्शक स्वर कहलाता है मध्यम। तो इस सबको विस्तार से बहुत जानने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए और प्लेलिस्ट से आप आराम से ये दोनों किताब को आसानी से पढ़ लेंगे। raag parichay यहाँ पर तो भाग टू है और raag parichay ये भाग वन है, तो ये दोनों का आराम से पूरा बताएंगे। तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और थ्योरी तो पढ़ लेंगे, भले प्रैक्टिकली मुझे मैं भी सीख ही रहा हूँ और लेकिन थ्योरी तो बता ही देंगे। परमेल प्रवेशक राग की विशेषता है यह है कि यह एक थाट से दूसरे थाट में प्रवेश कराते हैं। दोनों थाटों में समानता भी थोड़ी होती है, तो वही परमेल प्रवेशक राग की विशेषता है। राग देशकार और राग जैसा कि देशकार और राग भूपाली के बारे में यहाँ पर करा है कि स्वरों में क्या समानता है, तो ये दोनों पढ़ेंगे तो इनके दोनों में फिर ये समानता है। दोनों की जाति औडव औडव है, दोनों में सारे ग प ध प्रयोग होता है, स्वर समूह भी दोनों प्रयोग होते हैं। तो इस तरीके कितने सारे समानताएं हैं। फिर उसके बाद जैसा कि देख रहे हैं दसवां क्वेश्चन कि तराना किसे कहते हैं, तो तराना जानते हैं होंगे, फिर भी यहाँ पर एक बार खुद देख सकते हैं कि तराना यह गीत का वह प्रकार है जिसमें नोम तोम तनन नादिर दानी आदि ये वर्ण होते हैं, जिसे मध्य लय के तराने की गति धीरे धीरे बढ़ाई जाती है और वह अधिकतम गति में पहुंचकर उसे समाप्त करते हैं। तो लागा चुनरी में दाग यह एक तरीके के गाना है जो आप सुनिए सुनेंगे तो तराना का अर्थ समझ में आ जाएगा। तो हमने इस क्वेश्चन का जो यहाँ से लेकर पहला का ये सभी के टिक लगाकर आंसर आप डिस्क्रिप्शन में दे चुके हैं, तो पांचों का आंसर देख लीजिए, इसका भी देख लीजिए और इसका आंसर अभी हम दसों का बता दिए। आविर्भाव, अल्पत्व, चतुरंग, टप्पा, धमार, नायकी, अर्धदर्शक, परमेल, राग देशकार और भूपाली में समानता, तराना। अब इसमें देखेंगे ये सब का आंसर। तो हम पहले देखते हैं कि आपके पाठ्यक्रम में से किसी एक परमेल प्रवेशक राग का पूर्ण परिचय। एक राग जो परमेल प्रवेशक राग हो, हमारे चतुर्थ ईयर के सिलेबस जैसा कि देख सकते हैं यहाँ पर, ये भाग टू में ही चतुर्थ ईयर का सिलेबस आपको मिलेगा। तो हम देखते हैं इसमें चतुर्थ ईयर का सिलेबस में क्या है। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा चतुर्थ ईयर, जिसको पहले प्रथम वर्ष का भी आप चाहे तो देख लीजिए, शायद आपको ज़रूरत पड़े। तो यहाँ पर आपको मिल जाएगा यूपी जो प्रथम, इसमें तृतीय और चतुर्थ दिया हुआ है। तो डिप्लोमा जो कोर्स करते हैं तो वो देख लीजिए तृतीय वर्ष का, हमें तो चतुर्थ वर्ष का ना देखना है, तो चतुर्थ वर्ष देख लीजिए डिप्लोमा, जिसको सीनियर डिप्लोमा कहते हैं। तो आपको क्रियात्मक में ये करना है और बाद बाकी उसका शास्त्रात्मक वाला में आता है, शास्त्र वाला मतलब थ्योरी से रिलेटेड आपको इतना सारा चीज़ पढ़ना है। तो थ्योरी वाला देख सकते हैं आप, चाहे तो स्क्रीनशॉट ले लीजिए और नहीं तो नोट्स कर लीजिए, और इतना चीज़ आपको पढ़ना है। तो उम्मीद करते हैं इसका स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। तो हमारे सिलेबस में इतना सारा है, जैसा कि क्रियात्मक में देख सकते हैं ये सब अलग अलग राग है, देशकार है, शंकरा है, फिर जैजैवंती है, कामोद है, मारवा है। तो ये सभी परमेल प्रवेशक राग नहीं है, बल्कि है दो तीन है, लेकिन जैजैवंती बहुत प्रसिद्ध है। तो यहाँ पर हमने जैजैवंती को परमेल प्रवेशक राग मानकर यहाँ पर हम जानने की कोशिश किए हैं, तो हम उसी को अभी जानते हैं परमेल प्रवेशक राग है, तो जानते हैं इसके बारे में। तो जैजैवंती का पूर्ण परिचय पहले बोला देने के लिए, तब उसके बाद कहा गया है कि हमें ये बताना है कि दो अलाप और दो तान भी लिखिए। तो हम यहाँ पर परमेल प्रवेशक राग का परिचय पहले दे देते हैं। तो इसमें है कि थाट इसका खमाज है, जाति संपूर्ण संपूर्ण है, वादी इसका ऋषभ है, संवादी पंचम है, गायन समय रात्रि के दूसरे प्रहर के अंतिम भाग में गाते हैं। आरोह इसका है सा ध नी रे रे ग म प नी सा। तो ये आप सीखे होंगे, नहीं सीखते तो सीखिए, बहुत ये प्रसिद्ध है। अवरोह में सा नी ध प ध प म रे ग रे सा। तो ये अभी हमने ये राग को मैंने नहीं सीखा है, बस अभी तक तो चार ही राग मैंने सीखा है पूरे में, तो अभी धीरे धीरे सीख रहे हैं। पकड़ है इसका रे ग रे सा और नी सा ध नी, तो ये सब का मतलब समझ में आना चाहिए सिंपली। फिर उसके बाद यहाँ पर है कि न्यास के स्वर है सा रे और प।
सम प्रकृति राग इसका देश होता है, प्रकृति इसका गंभीर होता है। विशेषता बात करें तो आरोह में पंचम के साथ शुद्ध और धैवत के साथ कोमल निषाद लगते। जब आरोह में जाते हैं तो प के साथ हमेशा शुद्ध ध लगाते हैं और कोमल निषाद प्रयोग किया जाता है। तो ये विशेषता है जैजैवंती का। प्रकृति गंभीर तथा चलन तीनों सप्तकों में समान रूप से होती है एवं बड़ा ख्याल, छोटा ख्याल, ध्रुपद, धमार सभी शोभा देते हैं। इसमें ठुमरी नहीं गाई जाती है, तो जैजैवंती में ठुमरी नहीं गाया जाता है। उसके बाद की विशेषता यह है कि कोमल गंधार का अल्प प्रयोग केवल अवरोह में दो ऋषभों के बीच होता है, जैसा कि ये देख सकते स्वर समूह। फिर आठ मात्रा की अलाप और एक सोलह मात्रा की अलाप लिखे हैं। तो आठ मात्रा की अलाप सम से जैसा कि देख रहे हैं कि सा आ ध नि, मतलब ये देख सकते हैं। फिर उसके बाद सोलह मात्रा की अलाप, यहाँ दो अलाप बोला लिखने के लिए, तो हम एक आठ मात्रा की लिख दिए और एक सोलह मात्रा की। तो इस तरीक़ा से आप भी लिख लीजिएगा, नहीं तो दोनों आठ मात्रा के भी लिख सकते हैं। और यहाँ पर इसी तरीक़ा से दो तान बोला लिखने के लिए, तो एक आठ मात्रा का तान लिखे हैं और एक सोलह मात्रा के तान। तो तान में ये करना तो पड़ता ही है। तो इस तरीके से आठ मात्रा हो जाएगा। तो इस तरीके के ये तान, फिर उसी प्रकार से यहाँ पर भी करना होता है। दो दो स्वर के समूह सोलह मात्रा के है तो, तो इस तरीके का यहाँ पर आठ आठ और सोलह मात्रा के अलाप तान लिख दिए। तो पहला यहाँ पर तो आंसर हमने दे दिया इस तरीके के आपके पाठ्यक्रम में। अब फिर है राग मारवा और सोहनी का तुलना करने के लिए कहा गया है, तो सभी का आंसर इस बुक से मिल गया है। तो वही राग मारवा और सोहनी का तुलना किए हैं। तो सबसे पहले थाट की तुलना करते, थाट तो दोनों में समान है, यानी कि मारवा थाट से दोनों उत्पन्न हुए हैं। विकृत स्वर इसका बात करें कोमल रे है तीव्र म, और इसमें भी कोमल रे तीव्र म ये भी है। वर्ज्य स्वर प है प है, यानी कि दोनों में प्रयोग नहीं होता है। महत्वपूर्ण स्वर ध ध, यहाँ तक तो समानता वाला लिख दिए, तुलना करना है तो समानता वाला लिख दिए। अब यहाँ पर जो दोनों में विभिन्नताएं हैं अलग अलग है, वो जाति षाडव होता है मारवा का और इसका जाति औडव षाडव होता है। वादी संवादी में बात करें तो रे ध, इसका रे होता है वादी, ध होता है संवादी मारवा में। सोहनी में ध होता है वादी स्वर, संवादी होता है ग। फिर उसके बाद है कि प्रारंभिक स्वर इसका नी से शुरू होता है अधिकतर, उसके बाद सोहनी में सा से शुरू होता है। प्रधानता पूर्वांग प्रधान होता है मारवा राग, और वही मतलब मारवा और सोहनी होता है उत्तरांग प्रधान। तो ये तुलना हमने कर दिया। उसके बाद फिर तीसरा तरह के क्वेश्चन है, जैसा कि यहाँ पर देख सकते तीसरा क्वेश्चन है कि छायालग और संकीर्ण राग किसे कहते हैं? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप करने जा रहे हैं। तो छायालग, जिस राग में किसी राग की छाया नहीं आती है वह शुद्ध, जिसमें दो दो रागों का मिश्रण हो वह छायालग राग कहलाता है। तो अगर यहाँ पर तो सिर्फ जिसमें दो रागों का मिश्रण हो, यहाँ पर ये आंसर होना चाहिए, छायालग राग कहलाता है। शुद्ध राग कहलाता है जिसमें किसी की छाया नहीं होती हो। तो इसका मेन परिभाषा यहाँ से लेकर यहाँ तक है छाया राग का। ये तो एक लाइन एक्स्ट्रा लिखा गया, फिर भी कोई बात नहीं है। तो जिसमें केवल दो रागों का मिश्रण हो वह छाया राग राग कहलाता है, जैसे बिलावल तोरी यमन, ये तो शुद्ध वाला है। और यहाँ पर राग पुरिया धनाश्री अथवा भैरव, ये क्योंकि जैसे यहाँ पर देखेंगे पुरिया में पुरिया धनाश्री राग और भैरव बहार, तो इसमें अलग अलग तरह के राग का मिश्रण रहता है। तो इस तरीके के ये है। आप यहाँ से लेकर और एग्जाम्पल आप लिखेंगे केवल ये दोनों, तो समझने के बाद आप खुद से लिख लीजिएगा, अगर लिखते हैं नहीं तो देख ही लीजिए। संकीर्ण राग बात करें तो वह राग जिसमें दो या दो से अधिक रागों का मिश्रण हो संकीर्ण राग कहलाता है, जैसे भैरवी, पीलू इत्यादि, ये सब राग हो गए। अब त्रिवट किसको कहते हैं? त्रिवट के बारे में यहाँ पर कहा गया है कि त्रिवट के बारे में विस्तार से बताएं। तो त्रिवट के बारे में विस्तार से यहाँ पर बताने के लिए बोला है, तो बता ही दे दिए हैं कि जैसा कि नाम से पता चल रहा है कि इसमें तीनों चीज़ों का मिश्रण है, इसलिए इसे त्रिवट कहा गया है। इसमें कविता, तराना तथा पखावज अथवा तबला के जो होते हैं ये बोल मिले होते, तबला के बोल होते हैं। पूर्व काल में ध्रुपद गायन के बाद त्रिवट गायन का प्रचलन था, किंतु इस प्रकार का गीत जो अत्यंत कठिन है कम गाया जाता है। ये भी शब्दहीन गीत है और मध्य ताल या द्रुत ताल में गाया जाता है, सभी रागों में गाए जाते हैं और विविधताओं का ही प्रयोग होता है। तो यही त्रिवट के बारे में हमने विस्तार से बताने की कोशिश किया है। तो 50 नंबर का तो है ही, 50 में उम्मीद है कि 42-43 नंबर आने का उम्मीद तो है ही। तो इस तरीके से इसमें केवल 4 का आंसर देना था आपका। इसमें से और का आंसर चाहिए तो आप कमेंट करेंगे तो हम बता देंगे। तो 4 का आंसर दे दिया हमने, यहाँ पर बोला था कि किन्हीं 4 प्रश्नों का उत्तर 40 से 50 शब्दों में दे, तो इसका आंसर दे दिया। अब यहाँ पर है कि रागों के वो 4 तो दे दिए, ये दोनों नहीं बनाया क्योंकि 4 ही देना था। उसके बाद है इसमें से 2 का उत्तर देने के लिए, तो आरा चार ताल का पूर्ण परिचय हमने दिया है, तो इसको आराम से देख लीजिए। तो सबसे पहले पूर्ण परिचय देते हुए यहाँ पर कहा गया है कि इसका ये भी लिखना है, आवर्तन के दुगुन लिखना है, जैसा कि एक ही आवर्तन में दुगुन, तिगुन एवं चौगुन लयकारी को लिखिए। तो यहाँ पर हमने वही सब लिखा है कि आरा चार ताल का पहले परिचय दे दिया है इस तरीके के।
कि मात्रा चौदह होता है, विभाग सात, ताली एक, तीन, सात और ग्यारह पर होता है, खाली तीन होता है जो कि पाँच, नौ और तेरह पर होता है आरा चार ताल में। उसके बाद इसका इस तरीके से भी लिख दिए हैं परिचय कि आरा चार ताल भारतीय संगीत का प्रमुख ताल है। इसमें कुल मिलाकर चौदह मात्राएं होती हैं। इन मात्राओं को दो दो कर सात जो भागों में रखा जाता है। एक लोकोक्ति है जिसमें इसकी तालो मतलब ताली और खाली के बारे में भी कहा गया है कि तीन चार खाली भरी, मतलब तीन खाली चार भरी है, आरा चौताल अर्थात तीन खाली और चार ताली। तो यही है, इस तरीके से परिचय दे सकते हैं। उसके बाद ये आप ठा में लिख सकते हैं आरा चार ताल का परिचय इस तरीके के जो है तो लिख सकते हैं। ये ठा ऐसे बोला है दो गुण तिगुण और चौगुन लिखने के लिए, फिर भी ठा हमने लिख दिया तो कोई गलती भी नहीं किया। उसके बाद यहाँ पर दुगुन है तो दुगुन भी आराम से लिख सकते हैं ये वाला, तो यहाँ पर ये लिख देते। और ये तो हमने लिखना भूल ही गया कि इसमें जो होता है पहली पर इस तरीके के होता है, पहली ताली, दूसरी ताली, फिर उसका तीसरी पर जैसा कि खाली होता है मतलब यहाँ, और फिर इस जगह पर तीसरी ताली होता है तो तीन लिख दिए। फिर उसका चौथी पर यहाँ होता है चौथी, पहली, दूसरी और यहाँ पर इतना हो गया। फिर उसके बाद तो यही पर था कि इस तरीके तीसरी तो हो गया। अब यहाँ पर चौथी में होता है खाली, फिर इधर चौथा वाला में आता है चौथी ताली, तो इस तरीके के फिर यहाँ से हो गया। तो इसको ध्यान से लिखने का तरीका पता होगा तो समझ ही गए होंगे कैसे होता है। फिर उसके बाद इसमें भी वही होगा कि पहली तो पहला ताली तो हो ही जाएगा, उसका दूसरा पर खाली होता है, तीसरा पर होता है दूसरी ताली, फिर उसके बाद ये दूसरा ही वाला है, फिर तीसरा पर होता है खाल खाली, फिर इधर होता है तीसरी ताली, फिर उसके बाद यहाँ पर बात करें तो खाली हो जाएगा इस जगह पर, ये आकर विभाग यहाँ चेंज हो रहा है तो यहाँ खाली, यहाँ चौथी ताली। तो ये वाला है, आसान है, आप समझेंगे तो आसानी से समझ जाएंगे। फिर उसके बाद यहाँ पर चौताल में भी उस उसी तरीक़ा से होता है, जैसा कि पहला में देखे हैं कि पहली ताली होता है, फिर उसके बाद इसमें खाली होता है तो खाली हमने चिन्ह दे दिया। फिर उसके बाद यहाँ पर देखेंगे तो दूसरी ताली होता है, फिर यहाँ पर खाली होता है, फिर इस साइड पर तीसरी ताली होता है, फिर इस जगह पर ये खाली होता है, फिर यहाँ पर चौथी ताली। तो मात्राएं आप लिख दीजिए, अच्छा रहेगा। जैसा कि यहाँ पर मात्रा ये पूरा होता है एक मात्रा, ये दो मात्रा, ये तीन मात्रा, चौथी मात्रा हो गया। फिर यहाँ पर एक, तो यहाँ तक चौथी मात्रा ही है। यहाँ पर पांचवी मात्रा, यहाँ पर छठी, यहाँ पर सातवीं, यहाँ पर आठवीं मात्रा, फिर नौवीं मात्रा, दसवीं मात्रा, ग्यारहवीं मात्रा, फिर यहाँ पर हो जाएगा बारहवीं मात्रा, तेरहवीं मात्रा, चौदहवीं मात्रा। तो यहाँ पर ही ये ये बारहवीं मात्रा होगा, यहाँ पर तेरहवीं मात्रा हो जाएगा और यहाँ पर चौदहवीं हो जाएगा, क्योंकि ग्यारह का है, क्योंकि चार में, क्योंकि हम चौगुन देख रहे हैं तो एक मात्रा में चार बोल होना चाहिए, तो एक दो तीन चार, तो इसी को हमने जोड़ दिया था, तो तीन चार हो गया। तब इसके बाद तो इस तरीके के यहाँ पर ऐसे ही रहना चाहिए। तो लिखने का तरीका सीख लीजिए, नहीं तो यही भी लिख सकते। फिर उसी तरीका से यहाँ पर भी हमें दे देना चाहिए था, जैसा कि एक दो तीन चार पाँच छः सात, फिर आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो इस तरीके के हमने बोल दे दिया। फिर इसी तरीका से एक दो तीन चार पाँच, फिर हो जाएगा सिक्स सेवन एट नाइन, ना जो है दस, इसी में आ जाएगा। फिर हो जाएगा यहाँ पर ग्यारह बारह तेरह चौदह। तो इस तरीके की ये आपको देना है। और यहाँ पर भी बोल तो दे ही देना चाहिए था, फिर भी दे देते हैं। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, तो इस तरीके के हो गया। अब लास्ट में आप इसको खुद से पढ़ लीजिए, तुलना करने के लिए बोला गया है। उत्तर और दक्षिणी भारतीय संगीत को तुलना आप कीजिए, तो ये खुद से ही पढ़ सकते हैं, यहाँ से लेकर यहाँ तक आप चाहे तो पढ़ सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ से यहाँ तक भी खुद से समानता क्या क्या है दोनों में तुलना किया गया, तो ये भी पढ़ सकते वीडियो रोक करके। फिर उसके बाद यहाँ से भी पढ़ लीजिए जो भी आपको लगता है, तो यहाँ से पढ़ लीजिए। फिर उसके बाद यहाँ से लेकर विभिन्नताएँ में भी पढ़ लीजिए, यहाँ से यहाँ तक चौथा पॉइंट तक, पाँचवा पॉइंट भी देख ही लीजिए। फिर उसके बाद यहाँ पर भी पढ़ लीजिए। तो इस तरीके से हमने पूरा क्वेश्चन बनाया, बस खाली वो ऑब्जेक्टिव वाला था तो वो गुरुजी से पूछेंगे तब हम आपको कॉमे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तो लिख दिए, तो आप वहाँ से देख लीजिए। और इस तरीके के भाग वन के पूरा आप थ्योरी में पढ़ना चाहते हैं, जो भी चीज़ दिया हुआ है इस तरीके के, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि ये पूरा वीडियो हम करेंगे। तो स्टार्टिंग फर्स्ट ईयर से जैसा कि इसमें देखेंगे तो पूरा हम यहाँ पर फर्स्ट ईयर से ही आपको हम बताने की कोशिश करेंगे। तो जो भी इसमें दिया हुआ है तो इसका दाम भी आप देखना चाहेंगे तो ये अस्सी रुपया का दिया था, देख सकते हैं एट्टी रुपीज़, और ये हमको दिया था एक सौ बीस रुपया का, भाग वन भाग टू भाग थ्री भी ले लेंगे हम 2023 के जनवरी महीना में। तो आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, अगर थ्योरी पढ़ना चाहते हैं, प्रैक्टिकल कोशिश करेंगे, अगर जो गुरुजी सिखाएंगे वो तो बताए बताएंगे ही, और ऐसे थ्योरी तो बताएंगे तो ज़रूर। तो सब्सक्राइब कर लीजिए। देख सकते हैं एडमिट कार्ड भी यहाँ पर है, तो इस तरीके का एडमिट कार्ड है, 4th year में अभी है हम। तो बस इसी तरीक़ा से उसके बाद फर्स्ट ये देख सकते हैं, ये एग्ज़ाम हमने दिया था द्वितीय वर्ष का ये क्वेश्चन है, तो इस तरीके के देख सकते हैं। फिर उसी प्रकार से तृतीय वर्ष का भी क्वेश्चन है, तो आपको अगर ज़रूरत है तो आप स्क्रीनशॉट ले भी सकते हैं। तृतीय वर्ष का भी क्वेश्चन देख ही लीजिए, देख सकते हैं, जो कि ये भी दिसंबर में हुआ था इसका भी एग्ज़ाम। तो ये तृतीय वर्ष का क्वेश्चन है। और उसके बाद लास्ट में देखेंगे तो ये चतुर्थ वर्ष का है क्वेश्चन, तो इसको एकदम अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, साफ वीडियो क्वालिटी 720 पिक्चर करके देख सकते हैं, आप स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। उसके बाद चाहे तो इस तरीके से भी कर देते हैं और स्क्रीनशॉट ले लीजिए अगर आपके काम के आने वाले हैं तो। तो इस तरीके के स्क्रीनशॉट आप चाहे तो ले सकते हैं। फिर उसके बाद यहाँ से भी यहाँ तक के ले ही लीजिए, अच्छा रहेगा, शायद ज़रूरत पड़ जाए तो इस तरीके के स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे अगर ज़रूरी है तो। फिर उसके बाद यहाँ से यहाँ तक के स्क्रीनशॉट ले लीजिए। तो थ्योरी पढ़ने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत बहुत शुक्रिया देखने के लिए, तो दिल से नमस्कार। So thanks for watching.